Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज के सेशन में 20 MCQ क्वेश्चंस है जो अभी तक भी सभी एग्जाम्स में पूछे गए हैं। क्वेश्चंस को, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को छांट कर लाया जा रहा है। एक एक क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा, एक भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा। इसलिए मैं आपको छोटा वीडियो दे रही हूँ, आपको बोरिंग महसूस ना हो और आप अच्छे से वीडियो देख सकें। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। अब आपके पास टाइम बहुत कम बचा है, जो मैं वीडियो डाल रही हूँ जरूर देखिए उसको, और मैं पहले जो भी प्रैक्टिस कराई हूँ उन सभी को प्रैक्टिस कीजिए और अपना सेल्फ स्टडी भी करते रहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, भारत का गोल्डन ओलंपिक किसे कहा जाता है? Which is called the golden Olympic of India. तो दोस्तों भारत का गोल्डन, गोल्डन ओलंपिक किसे कहा जाता है? तो 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक को गोल्डन ओलंपिक कहा जाता है, क्योंकि 1928 में ही भारत की तरफ से भारत जो है हॉकी में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था और उसके बाद लगातार स्वर्ण पदक प्राप्त करता रहा, जहां उन्नीस लास्ट स्वर्ण पदक 1980 मास्को तक प्राप्त किया। भारत ने अभी तक हॉकी में कुल 12 पदक प्राप्त किए हैं, जिसमें से 8 स्वर्ण, 1 रजत, 3 कांस्य पदक प्राप्त किया है। और स्वर्ण पदक 1928 से लेकर लगातार 1980 तक स्वर्ण पदक प्राप्त किया, जिसमें से 1960 में रजत पदक, 1968, 1972 और 2020 टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक, यानी 8 स्वर्ण, 1 रजत, 3 कांस्य पदक, कुल 12 पदक हॉकी में भारत ने अभी तक ओलंपिक में प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस अभ्यास को क्या कहते हैं जिसमें कम तीव्रता के साथ अभ्यास करते हुए ऑक्सीजन ग्रहण की जाती है? तो दोस्तों what is the name given the exercise in which oxygen is consumed while exercising with low intensity. दोस्तों जब लो इंटेंसिटी, जबकि मैंने आपको बताया हुआ है भार प्रशिक्षण के अंतर्गत कि इंटेंसिटी एंड वॉल्यूम दोनों में विपरीत संबंध है। इंटेंसिटी यानी तीव्रता, वॉल्यूम मतलब समय, यानी कि जितना कम समय होगा तीव्रता यानी इंटेंसिटी उतना ही ज़्यादा होगा, और जितना ज़्यादा वॉल्यूम यानी कि समय होगा इंटेंसिटी या तीव्रता उतना कम होगा। दोनों में विपरीत संबंध है। तो जिसमें तीव्रता ज़्यादा होगी स्ट्रेंथ वाली क्रिया में, स्पीड वाली क्रियाओं में इसमें इस तीव्रता ज़्यादा होता है, इंटेंसिटी ज़्यादा होता है, वो अनएरोबिक क्रियाएं होती हैं, ठीक है, जो ब-, कुछ सेकेंड से लेकर एक से दो मिनट तक की क्रियाएं होती हैं, ऑन एरोबिक क्रियाएं होती हैं, ऑक्सीजन के बिना उच्च तीव्रता की होती हैं। जब कहीं आपको लो कम तीव्रता दिख जाए, कम कम तीव्रता के साथ ऑक्सीजन ग्रहण करने के साथ जो क्रियाएं होती हैं उसे एंडोरेंस वाले क्रियाएं यानी सहनशीलता वाली क्रियाएं, कार्डियो रेस्पिरेटरी एंडोरेंस वाली क्रियाएं यानी एरोबिक क्रिया वो कहलाएगा। तो यहाँ पे एरोबिक आपका राइट आंसर हो जाएगा। और एरोबिक अनएरोबिक जरूर पूछता है दोस्तों, याद रखिएगा। एरोबिक मतलब ऑक्सीजन के साथ क्रिया, जो एंडोरेंस वाली क्रियाएं होती है एंडोरेंस उसमें एरोबिक होती हैं। इसमें लाल मसल फाइबर यानी रेड मसल फाइबर कार्य करता है। जो अनएरोबिक होती है, स्ट्रेंथ वाले स्पीड वाले क्रियाएं होती है जिसमें तीव्रता हाई होती है, हाई इंटेंसिटी होती है, उसमें वाइट मसल फाइबर काम करते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री है दोस्तों कि बीएमआई क्या मापता है? What does BMI measure? दोस्तों आपको पता है कि BMI, skin fold caliper, hydrostatic दाब, ये सभी शरीर को वसा को मापते हैं। याद रखिएगा, क्वेश्चन जब पूछेगा तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। BMI, skin fold caliper, hydrostatic दाब, ये सभी वसा को मापते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? शरीर की वसा यानी कि बॉडी फैट को मेजर करता है। ऑप्शन नंबर सी राइट है। बीएमआई यानी बीएमआई का फुल फुल फॉर्म होता है body mass index index body mass index. BMI calculate करने का सूत्र होता है body weight in KG upon height in metre square, जिसमें से दोस्तों किसी व्यक्ति की ऊंचाई और वजन का अनुपात इसमें ज्ञात किया जाता है कि आपकी वजन जो है ऊंचाई के अनुसार राइट है या नहीं। और इसी को 1930 में बीएमआई का फार्मूला तैयार किया था एडोल्फ क्वेटलेट ने, बेल्जियम के गणितज्ञ, और जो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा बीएमआई का निर्धारित पैमाना रखा गया है। अगर आपका बीएमआई जो है कैलकुलेट करने के बाद 18 या 19 से कम आता है, 18.5 से या 18.9 से कम आता है, तो आपका माना जाएगा कि आप अंडर वेट हैं यानी दुबले पतले व्यक्ति हैं और आपको digestive problem, weakness, anxiety, muscles breakdown आदि प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। और यदि आपका बीएमआई 18 से यानी 19 से लेकर 24.9 तक है तो आप नॉर्मल है, और 25 से ऊपर आप ओवरवेट में आना शुरू हो जाएंगे, जिसमें थकान, पाचन तंत्र, सर्कुलेशन प्रॉब्लम होने लगेगा। और आपका जब 34 से 33 से 30 से ऊपर होने लगेगा बीएमआई तो आपका मोटापे का, ओबेसिटी का शिकार हो जाएंगे, जिसमें डायबिटीज, हाइपरटेंशन, कोरोनरी डिजीज, जोड़ों में दर्द, अर्थराइटिस, फैटी लीवर आदि प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। दोस्तों जो 22 है, 22 वर्ल्ड का सबसे बेस्ट बीएमआई होता है, यानी 22.1 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। रोज़ाना व्यायाम करने से ये सभी ठीक किया जा सकता है, लेकिन 24.9 तक आपका नॉर्मल यानी अच्छा माना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोड़ों की उस क्षमता को क्या कहते हैं जिसमें वह लंबे प्रसार तक करने में सहायक होता है? तो जोड़ों की जहां बात आए वहां लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी आप जान ही गए हैं दोस्तों, आंसर आपने जान लिया है। What is the ability of a joint called the enable it to perform long extensions? दोस्तों लंबे ग्रेटर रेंज के साथ जोड़ों की जहाँ पे बात आए, जोड़ों की क्षमता की बात आए, वहाँ फ्लेक्सिबिलिटी होगा। तो यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी राइट होगा, तो यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी है नहीं, तो क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? फ्लेक्सिबिलिटी यहाँ पे दिया नहीं है तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आंसर ई हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है, none of the above. Next question है, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि ओ सी ओ जी क्या है? What is O C O G? दोस्तों ओ सी ओ जी जो है यह ओलंपिक का आयोजन करने वाली एक संस्था है, ठीक है, ओलंपिक का आयोजन करने वाली एक संस्था है, organisation that organise Olympics. Question number six है, फाउंडेशन ऑफ physical education नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book foundation of physical education? तो इसके ऑथर हैं यानी लेखक हैं चार्ल्स ए बूचर। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछ सकता है, फाउंडेशन ऑफ physical education के लेखक कौन है? तो चार्ल्स ए बूचर हैं। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्न में से किस रोग को साइकोमैटिक की श्रेणी में रखा जाता है? Which of the following disease is classified is psychosomatic? दोस्तों साइकोमैटिक डिजीज मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अस्थमा जो होता है एक प्रकार का साइकोमैटिक डिजीज होता है, होता है, हमारे मनोभावों के आधार पर होता है। इसके बारे में आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उस खिलाड़ी का नाम बताइए जिसने 1924 पेरिस ओलंपिक में 100 मीटर फ्री स्टाइल में स्वर्ण पदक जीता। बाद में यह खिलाड़ी हॉलीवुड में टार्जन के नाम से मशहूर हुआ। तो वह खिलाड़ी कौन सा दोस्तों? वह था जॉनी वेसमुलर। आपने राइट आंसर दे दिया होगा, जॉनी वेसमुलर। उन्नीस सौ पेरिस, उन्नीस सौ चौबीस पेरिस फ्रांस में इन्होंने सौ और चार सौ मीटर में फ्री स्टाइल में स्वर्ण पदक जीता। बाद में हॉलीवुड में इसको टार्जन नाम से मशहूर पाया गया। और उसके बाद दोस्तों उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी में मार्क स्विट्ज जो है सात स्वर्ण पदक बनाया और सभी का रिकॉर्ड तोड़ा। फिर आ, आगे चलकर मार्क स्विट्ज जो सात स्वर्ण पदक जीते थे उनका भी रिकॉर्ड तोड़ा माइकल फेल्प्स ने, अमेरिका का तैराक, और 2008 बीजिंग ओलंपिक में आठ स्वर्ण पदक हासिल करके। जैसे कि माइकल फेल्प्स जो है उसको मेडल विनिंग मशीन के नाम से भी जाना जाता है। और माइकल फेल्प्स जो है यह 28 मेडल प्राप्त किए हैं जिसमें से तेईस गोल्ड, तीन सिल्वर, दो ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त किए हुए हैं अभी तक में, जिसमें से 2004 में इन्होंने माइकल फेल्प्स ने एथेंस ओलंपिक में 2004 में आठ पदक जीते, जिसमें से छः स्वर्ण, दो कांस्य पदक। और 2008 बीजिंग ओलंपिक में आठ पदक जीते, जिसमें आठों स्वर्ण प्राप्त किए। याद रखिएगा 2008 बीजिंग ओलंपिक में इन्होंने आठों स्वर्ण पदक प्राप्त किए। फिर 2012 लंदन ओलंपिक में छः पदक जीते, जिसमें चार स्वर्ण और दो रजत पदक। फिर 2016 रियो ओलंपिक में छः पदक जीते, जिसमें पाँच स्वर्ण और एक रजत पदक प्राप्त किए। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, फ्लो जो के नाम से किस महिला खिलाड़ी को जाना जाता है? फ्लो जो नाम से। तो दोस्तों which female player is known known as Flojo? तो फ्लोजो नाम से फ्लोरेंस ग्रिफिथ जॉयनर को जाना जाता है, जो यूएसए की धाविका है। उन्नीस सौ अट्ठासी सियोल ओलंपिक में सौ मीटर दौड़ में दस दशमलव छः दो सेकेंड में और दो सौ मीटर दौड़ को इक्कीस दशमलव तीन चार सेकेंड में रिकॉर्ड किया था और यह विश्व रिकॉर्ड जो आज तक नहीं टूट पाया है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे शरीर में निम्न में से कौन सा रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करता है? Which of the following provides immunity to our body? तो दोस्तों आप सबको पता ही है कि जो प्लेटलेट्स होता है वो हमको रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है। रेड ब्लड सेल्स जो होता है उसमें हीमोग्लोबिन होता है जो ऑक्सीजन को लेकर के हमारी समस्त कोशिकाओं तक पहुंचाता है, ऑक्सीजन के परिवहन का काम करता है। यहाँ पे रोग प्रतिरोधक इम्यूनिटी पावर कौन हमारे बॉडी को प्रदान करता है? श्वेत रक्त कणिकाएं, व्हाइट ब्लड सेल्स यानी डब्ल्यूबीसी। जो डब्ल्यूबीसी होता है दोस्तों, डब्ल्यूबीसी जो है शरीर को जीवाणु और विषाणु से हमको बताता है, जिसे फैगोसाइटिक क्रिया होती है। और इसमें से दो प्रकार के होते हैं, ग्रेनुलोसाइट और ग्रेनुलोसाइट यानी कणिका युक्त और कणिका रहित। ग्रेनुलोसाइट सत्तर से पचहत्तर परसेंट भाग होता है और कणिका रहित जो अग्रेनुलोसाइट होता है पच्चीस परसेंट भाग होता है। इसमें लिम्फोसाइट एंड मोनोसाइट्स होता है। लिम्फोसाइट जो है सबसे छोटी डब्ल्यू बी सी कोशिका होती है, जिसमें D lymphocyte and T lymphocyte होता है। और मोनोसाइट जो है पाँच परसेंट पाया जाता है, जो सबसे बड़ी डब्ल्यू बी सी कोशिका होती है। मोनोसाइट जो है बैक्टीरिया को खाने का यानी भक्षण करने का काम करता है। यानी कि दोस्तों जैसे ही कोई बैक्टीरिया शरीर में घुसता है तुरंत उसे प्लाज्मा में उपस्थित होता है, प्लाज्मा में एंटीबॉडीज होता है और उस वह जो है एंटीबॉडीज उसको बैक्टीरिया को देख लेता है और इन्फॉर्म करता है टी लिम्फोसाइट को। और टी लिम्फोसाइट क्या करता है, बैक्टीरिया को मार देता है और फिर एंटीबॉडी मोनोसाइट्स को इन्फॉर्म करता है और फिर मोनोसाइट जो है बैक्टीरिया को भक्षण कर देता है। यानी कि बैक्टीरिया को पहचान करने का और रक्षा करने का कार्य करता है एंटीबॉडीज, और बैक्टीरिया को मारने का काम करता है टी लिम्फोसाइट, और बैक्टीरिया को भक्षण करने का काम करता है मोनोसाइट। याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्न में से स्वास्थ्य संबंधी शारीरिक स्वास्थ्य का कारक नहीं है। Which of the following is not a factor of health related physical fitness. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं फिजिकल फिटनेस को दो भागों में बांटा गया है, health related physical fitness and motor skill related physical fitness. जिसमें से हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत muscular strength, muscular endurance, cardio respiratory endurance, flexibility and body composition आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन नहीं है पूछा है, तो यहाँ पे मस्कुलर स्ट्रेंथ है, बॉडी कंपोजिशन है, मस्कुलर एंडोरेंस है, ये तीनों के तीनों हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत आते हैं। बट स्पीड आपका नहीं आता, स्पीड जो है वो motor skill related physical fitness के अंतर्गत आता है। मोटर स्किल के अंतर्गत strength, endurance, flexibility, speed, coordination आता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बारह है कि शारीरिक शिक्षा का मक्का किसे कहा जाता है। तो दोस्तों सात मई उन्नीस सौ इकसठ को एशिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान N S N I S Patiala की स्थापना किया गया, जिसे शारीरिक शिक्षा का मक्का कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारी चल संधिया में किस प्रकार के कार्टिलेज होते हैं? What type of cartilage is present in our movable joints. दोस्तों जैसे कि लंबी अस्थियों में हाइलाइन कार्टिलेज होता है, क्वेश्चन पूछ चुका है। तो चल संधियों में फाइब्रो, यहाँ पे चल संधियों में fibre cartilage and hyaline cartilage दोनों होता है। तो यहाँ पे उपरोक्त में से एक से अधिक ऑप्शन आपका राइट होगा, ठीक है, उपरोक्त में से एक से अधिक ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। और कार्टिलेज यानी उपास्थि तीन प्रकार के होते हैं, fibro, hyaline and elastic. Next question है, हृदय की परतों में कौन सा तरल पदार्थ भरा होता है? Which fluid is filled in the layers of heart. दोस्तों हृदय की परतों में कौन सा फ्लूइड भरा होता है आपको पता है। हृदय की जो हमारी, हृदय जो है तीन मांसपेशियों से मिलकर बना होता है, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। एपिकार्डियम जो होता है उसे पेरिकार्डियम की तीन परत से बना होता है एपिकार्डियम, जिसमें सेरस नामक तरल पदार्थ भरा रहता है, सेरस नामक तरल पदार्थ भरा रहता है जो हृदय को बाहरी आघातों से रक्षा करता है और हृदय स्पंदन में सहायता करता है। तो यहाँ पे हृदय की परतों में कौन सा तरल पदार्थ भरा रहता है दोस्तों? तो सेरस नामक द्रव भरा रहता है, याद रखिएगा सेरस नामक द्रव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकेट कीपर कैच लेते समय अपने हाथों, दोनों हाथों को नीचे की तरफ क्यों खींचता है? What does wicket keeper pull both his hands downwards while taking a catch? तो दोस्तों वह किस लिए बढ़ता है? क्योंकि जो होता है हमारा संवेग जो होता है गति की दिशा में कार्य करता है। ठीक है, संवेग क्या होता है? गति की दिशा में काम करता है। तो जैसे कि एक किसी वस्तु के एक निश्चित दिशा में संवेग परिवर्तन की दर को उस वस्तु पर लगाए गए बल के प्रतिफल का अनुपात त्वरण कहलाता है। आपको पता है कि जब असंतुलित बल किसी वस्तु पर लगाया जाता है तो उसमें संवेग उत्पन्न होता है। तो यहाँ पे न्यूटन का दूसरा लॉ लागू होता है दोस्तों, यह न्यूटन के दूसरे नियम के कारण ऐसा होता है। ठीक है, due to Newton second law. और दूसरा न्यूटन ने तीन नियम दिए हैं, जैसा कि आप सबको पता है, जड़त्व का नियम, और दूसरा संवेग या त्वरण का नियम, और तीसरा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। संवेग का नियम जिसे हम त्वरण का नियम, law of motion, law of acceleration, law of momentum, बल के प्रतिफल का नियम, परिणामी बल का नियम आदि नामों से जाना जाता है। न्यूटन के सभी लॉ के बारे में जानने के लिए आप किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स के अंतर्गत जाइए, वहाँ भी सभी चीज़ें मिल जाएगा, Playlist है किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लंबी रेस के धावक में निम्न में से सबसे अधिक खपत किसकी होती है? Which of the following is consumed the most by long distance runner? दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि स्ट्रेंथ यानी कि शक्ति, शक्ति वाले जो क्रियाएं होती है उसमें प्रोटीन की आवश्यकता होती है। जो बॉडी बिल्डिंग करते हैं, अपनी बॉडी को बनाते हैं, उसमें प्रोटीन की ज़्यादा सप्लीमेंट की आवश्यकता होती है। और जो एंडोरेंस वाले लगातार काम करते हैं और अधिक दूरी की लॉन्ग डिस्टेंस के होते हैं, उसमें कार्बोहाइड्रेट यानी ऊर्जा की ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट राइट होगा, option number C. Next question है, एक मिनट में निलय द्वारा बाहर आए रक्त की मात्रा क्या कहलाती है? What is the volume of blood pumped out of the ventricle in one minute called? जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि एक होता है स्ट्रोक वॉल्यूम, तो एक मिनट में जो हृदय से बाहर रक्त आता है शरीर की तरफ उसे हम कार्डियक आउटपुट कहते हैं। क्या कहते हैं? Cardiac output. Option number C यहाँ पे राइट आंसर होगा, कार्डियक आउटपुट। जैसे कि आप जानते हैं जो कार्डियक आउटपुट होता है, स्ट्रोक कार्डियक आउटपुट ज्ञात करने का सूत्र होता है कार्डियक आउटपुट स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट। क्या होता है? स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट। तो स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है? हृदय के एक धड़कन में जितना रक्त बाएं निलय के द्वारा शरीर की तरफ भेजा जाता है उसे स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं।
और यह कुल होता है बहत्तर, सत्तर, और हमारा हार्ट रेट होता है एक मिनट में बहत्तर। तो कार्डियक आउटपुट ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट। सत्तर और बहत्तर का गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों? पाँच हज़ार चालीस लीटर, यानी कि पाँच हज़ार चालीस एम एल, तो हो जाएगा कितना? पाँच दशमलव जीरो चार लीटर। ठीक है, तो कार्डियक आउटपुट कितना होता है एक मिनट में कितना रक्त को पंप करता है हमारा हृदय? तो लगभग पाँच लीटर। ठीक है, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रूस में शारीरिक शिक्षा के संबंध में किस तकनीकी शब्द का प्रयोग किया जाता है? Which technical term is use in relation to physical education in Russia? दोस्तों रूस में शारीरिक शिक्षा जैसे हम लोग प्रयोग करते हैं इस सब्जेक्ट को, उसी तरह वहाँ पे शारीरिक शिक्षा को शारीरिक संस्कृति बोला जाता है, यानी कि फिजिकल कल्चर के नाम से जाना जाता है। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, एनसीटीई का पूरा नाम क्या है? What is the full form of NCTE? तो एक क्वेश्चन पूछा हुआ था BPSC TRE 2 में दोस्तों कि एनसीटीई का पूरा नाम क्या है। तो एनसीटीई का पूरा नाम है national council of teacher education. Option number two यहाँ पे राइट आंसर होगा, national council of teacher education. ठीक है, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद। एनसीटीई की स्थापना सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ और यह क्या करता है? भारत की शिक्षा प्रणालियों के मानव व उनके कार्य को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बीस है, एनसीईआरटी का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों एनसीईआरटी का पूरा नाम है national council of educational research and training. Option number A यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, national council of educational research and training. NCTE की स्थापना सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को हुआ। और एनसीटीई का क्या काम है? केंद्र व एनसीईआरटी का बात हो रहा है दोस्तों, ठीक है। तो एनसीईआरटी सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को स्थापित हुआ। केंद्र व राज्यों के स्कूलों को शिक्षा के लिए परामर्श देना एनसीईआरटी का काम है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में बीस MCQ क्वेश्चंस। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो PRACTICE में, तब तक के लिए जय हिंद।